नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं कॉपर की। दोस्तों, कॉपर में हमने कल के सेशन में जिस तरीके से देखा, एक गैप अप ओपनिंग के साथ कॉपर ने अपनी शुरुआत करी थी और इनिशियली इसने अपने आप को बहुत स्ट्रांगली थोड़े टाइम तक अपने आप को ऊपर के लेवल पे सस्टेन करके रखा, पर जैसे ही इसमें एक इस कंसोलिडेशन फेज़ के नीचे इसने एक ब्रेकआउट दिखाया, मार्केट में एक सेलिंग स्टार्ट हो गई और मार्केट धीरे धीरे नीचे की तरफ गिरता चला गया और इसने 517 का यहाँ पर एक लो लगाया और लास्ट ट्रेडिंग प्राइस इसका पाँच सौ अट्ठारह रुपये सत्रह पैसे सत्तर पैसे पर आकर इसने अपनी क्लोजिंग सेटल कर दी। तो थ्रू आउट द डे हमने एक चीज़ नोट करी कि मार्केट जहाँ ओपन हुआ था उसी के आसपास का इसका हाईएस्ट प्राइस रहा है और जहाँ ये क्लोज हुआ है उसी के आसपास का इसका लोएस्ट प्राइस रहा है। मतलब कैंडल में अगर मैं बात करूँ तो इस तरीके की एक फॉर्मेशन आई है, बहुत छोटा सा ऊपर और नीचे के कुछ लेवल्स हमें देखने को मिले हैं क्लोजिंग और ओपनिंग प्राइस से। ठीक है, एक सेलिंग प्रेशर बना है कॉपर में और उसका एक एक चार्ट्स पे हम देखेंगे, वीकली चार्ट्स पे, वो मैं आपको कॉपर के इंटरनेशनल जो कॉमेक्स में ट्रेड होती है उस पर मैं आपको अभी दिखाऊंगा कि क्या रीज़न है जो इसे एक रेजिस्टेंस पे, रेजिस्टेंस के पास से इसमें ये एक फॉल आना शुरू हो, हो चुका है। मैंने अपने पिछले वीडियो में भी कॉपर में मैंने ये बताया था कि कुछ एक लेवल है जो वीकली क्लोजिंग अगर इसकी थोड़ी सी और ऊपर होने अगर हो जाती है तो ये उस लेवल को ब्रेक कर देगा और फिर कॉपर में हम 600 साढ़े छः सौ तक के लेवल मार्केट में देख सकते हैं। पर ऐसा हुआ नहीं, इसने जो वीकली क्लोजिंग करी है वो अपने इस लेवल से काफ़ी ज़्यादा नीचे करी है और अभी इंडियन मार्केट में MCX में अगर मैं बात करूं तो प्राइस है 518.7। तो अब हम देखते हैं हमारा आगे का व्यू क्या है और मार्केट में किस लेवल का हमें ध्यान देना चाहिए। ठीक है दोस्तों, ये पाँच मिनट का ट्रेंड था, पंद्रह मिनट की तरफ हम चलते हैं। यहाँ हम देखेंगे कि एक इसमें यहाँ पर एक बाइंग आ रही थी, ये इसका सेकंड रन था, मतलब अभी एक कंसोलिडेशन के बाद जो इसने ऊपर की साइड में एक जंप ली थी, मार्केट यहाँ पर एक डाउन साइड ओपनिंग करी, यहाँ के बाद फिर एक अपसाइड गैप अप ओपनिंग, पर सिर्फ गैप अप ओपनिंग ही थी, बाकी सारा डाउन था। ठीक है, इस तरीके का एक हमने व्यू देखा है। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, एक घंटे की तरफ हम चलते हैं। यहाँ हम देखेंगे तो थोड़ा सा एक हमें सिनेरियो ये लगेगा कि कॉपर में एक रेंज में ट्रेड हो रहा है और कुछ डायरेक्शन नहीं थी इन लेवल्स पे। जैसे ही इसने 516 का मैं एक लेवल बताता था 516 इसने ब्रेक करा, यहाँ पर मार्केट को एक स्ट्रेंथ मिली, इसने फाइव 534 से ऊपर का कुछ एक लेवल टच किया और अभी करंटली इसका ये वाला प्राइस है, सारा का सारा ये फॉल में यहाँ तक आ गया, ठीक है। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, दो घंटे की तरफ चलते हैं। दो घंटे का चार्ट मैं इसलिए चूज़ कर रहा हूँ, जनरली मैं सीधा चार घंटे की तरफ मूव करता हूँ। यहाँ पर आपको बहुत क्लियरली ये कंसोलिडेशन फेज़ नज़र आएगा। ये सिर्फ ये बताने के लिए मैं आ, इस फेज़ में 516 का मैंने लेवल बता रखा था, नीचे में मैंने 500 का लेवल बता रखा था। नीचे को अगर ये ब्रेकआउट मिलता तो मार्केट में एक डाउन साइड के काफ़ी स्ट्रॉन्ग चांसेस बन जाते, पर ऐसा हुआ नहीं। मार्केट ने यहाँ पर ब्रेकआउट दिखाया और मार्केट ने फिर ऊपर की तरफ जाना शुरू कर दिया। तो इस तरीके का एक व्यू हम यहाँ पर देख रहे हैं। अब इसके बाद ये यहाँ पर करंटली मार्केट ट्रेड कर रहा है 518.70, ठीक है। एक व्यू और ले लेते हैं अभी चार घंटे और डेली चार्ट्स का। आ, जो बाइंग है वो कंटिन्यू है, यहाँ पर कंसोलिडेट हुआ, यहाँ पर ये थोड़ी सी करेक्शन आई है। इस तरीके का व्यू हमें चार घंटे में मिल रहा है। डेली चार्ट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक ये पॉइंट और ये पॉइंट, इन दोनों का अगर मैं आपको डिफरेंस बताऊं, ये एग्जैक्ट लगभग मतलब 199 पॉइंट समथिंग 200 पॉइंट का ये एक रेंज है। ये है 335, ये है 535, ठीक है। ये 200 पॉइंट की एक रैली ये ऑलरेडी कवर कर चुका है। अब इसमें आ, मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि 200 पॉइंट्स की अगर रैली कर ली तो उसके बाद करेक्शन आती आती है, ऐसा कुछ नहीं, पर कॉपर के लिए ये 200 पॉइंट की रैली एक काफ़ी बड़ी फिगर है जो ये कवर कर चुका है। मतलब एक अच्छा खासा बुल रन है जो हमने देखा मार्च के एंड से स्टार्ट हुआ था और अभी अगस्त का एंड चल रहा है। मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सिक्स मंथ्स के टाइम पीरियड में हमने ये 200 पॉइंट की रैली देखी है। इससे पहले इस तरीके की रैली अपसाइड में कॉपर में हमने कभी नहीं देखी। 200 पॉइंट मतलब कॉपर के लिए एक बहुत बड़ी फिगर है, ठीक है। यहाँ अब अगर इसमें एक MCX में मैं बात करूँ तो अगर करेक्शन आती है मार्केट में, सिर्फ ये एक पॉइंट था जहाँ पर हमें एक थोड़ा एक स्ट्रॉन्ग कंसोलिडेशन फेज़ हमें देखने को मिला था। ऊपर की साइड ब्रेकआउट दिखाया मार्केट ने, वहाँ से एक नीचे की तरफ एक मूव किया है। अब हम क्या करें, बात करते हैं अब जिन लेवल्स का हमें ध्यान रखना है। वापस चलते हैं हम एक घंटे की तरफ। देखिए दोस्तों, इसका कल का लो था फाइव वन सेवन ये लो अगर वापस मंडे को डाउन साइड में अगर ब्रेक हो जाता है, बहुत ज़्यादा चांसेस ये बन जाएँगे कि कॉपर में जितना भी ये अपसाइड मूव था, जो भी पीछे से आ रहा था, इसे फिर अब नियर फ्यूचर में ये वाला लेवल ब्रेक करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। ठीक है 517 जैसे ही ये ब्रेक करके एक दो घंटे अगर ये अपने आप को नीचे से सस्टेन कर ले तो 535 का लेवल इसे ब्रेक करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो रिकमेंडेशन अब आप मेरी समझ गए होंगे कि मैं किस वे में कह रहा हूँ। ऊपर की साइड में जो इसका एक बुल रन था उसे ब्रेक तो बहुत पहले लग गया है। मैंने जो मुझसे पूछे थे उन्हें मैंने 525 का एक लेवल बता रखा था कि इसके नीचे अगर मार्केट आता है तो बाइंग की जितनी पोजीशन है आप उससे एग्जिट कर जाइए। इस दिन भी 525 का लेवल टच नहीं हुआ था, 525 का लेवल कल ब्रेक हुआ है और जैसे ही ये ब्रेक हुआ है मार्केट में एक शार्प फॉल हमने देखना शुरू कर दिया, जो यहाँ से आठ रुपये और डाउन साइड में हमें दिखा गया है। यहाँ इस पर मैंने कोई वीडियो नहीं बनाया था वैसे। तो यहाँ पर अगर ये 517 का जो इसने लो लगाया, अभी रिसेंट लो जो कल का लगाया, ये अगर ब्रेक हो जाता है मंडे को और इसके नीचे मार्केट करीब एक दो घंटे अगर सस्टेन कर लेता है तो 535 इसे नियर फ्यूचर में ब्रेक करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। ये मैं इस कॉन्ट्रैक्ट की अभी फ़िलहाल बात कर रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट में भी आप उस कॉन्ट्रैक्ट का हाई आप समझ लीजिए, अगर आ, मतलब उस कॉन्ट्रैक्ट को भी आप अगर लेके चल रहे हैं तो तो ये ब्रेक होना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। दूसरी चीज़ कि इसका जो नेक्स्ट लेवल है, ये तो मैं अभी आपको सिर्फ ये चीज़ बता रहा हूँ कि जो इसका एक अपसाइड, एक अपवर्ड्स मूव जो थे वो ख़त्म हो जाएँगे मार्केट। ये देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं ना कि इस तरीके से एक मूव दिखा रहा है ऊपर की साइड में, कहीं पर कुछ सिवाय इसके आपने कहीं भी इसमें कुछ ऐसी डाउन साइड नहीं देखी होगी। ये भी डाउन साइड नहीं, कंसोलिडेशन है ये। इसके अलावा आपने पूरे चार्ट्स में थ्रू आउट दिस पीरियड आपने कहीं पर भी कोई निगेटिव इंडिकेशन आपको चार्ट में नज़र नहीं आएँगे। अभी ये डाउन साइड आनी शुरू हो रही है, ये कंफर्म हो, मतलब नहीं कंफर्म, करेक्शन कंफर्म है। 517 ब्रेक होते ही करेक्शन कंफर्म है, ठीक है। उसके बाद अगर ये इस लेवल को ब्रेक कर देता है जो इसने बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग अपना सपोर्ट बनाया था 500 को, यही इसका एक लास्ट इसका सपोर्ट लेवल है जिसे अगर ये ब्रेक कर देता है तो हम इसमें 464 तक के लेवल टेस्ट कर सकते हैं फिर डाउन साइड में।
हालाँकि ये मूव इस तरीके से आना नहीं चाहिए था, ठीक है। ये साइन एक बार कई बार इस तरीके के हो जाते हैं, मैं आपको चार्ट्स पे थोड़ा समझाता हूँ। एक अपर बैंड, एक लोअर बैंड, मार्केट इसमें ट्रेड करता रहता है। जिस तरीके से हमने ये रेंज देख रहे हैं, मार्केट इस रेंज में ट्रेड करता रहता है और ऊपर में सबसे पहले ब्रेकआउट देता है। एक चांस ये होता है कि मार्केट बहुत स्पीड से और ऊपर की तरफ बढ़ता रहेगा जब इतने लंबे कंसोलिडेशन फेज के बाद मार्केट ऊपर जाना शुरू करता है। दूसरे चांस ये बनते हैं कि मार्केट यहाँ से एक डाउन साइड ले लेगा। ये सिर्फ एक कुछ भी कह लीजिए, एक बाइंग इस तरीके से आ जाती है कि एक हैवी बाइंग आ जाती है कि ऊपर की तरफ मार्केट जा सकता है, पर वो ऊपर सस्टेन नहीं कर पाता मार्केट, और वहाँ से जो करेक्शन आती है इस लेवल पे फिर अगर आप सेल करेंगे तो आप बहुत ही ज़्यादा सेफ जोन में होंगे। फिर मार्केट किसी भी कीमत पे हंड्रेड परसेंट कभी कुछ नहीं होता, आ, मतलब चांसेस बहुत ही ज़्यादा हो जाते हैं कि यहाँ पर जब ये ब्रेकआउट नीचे की साइड में देगा तो ऊपर का ये हाईएस्ट लेवल जो है ये ब्रेक होना बहुत ही ज़्यादा फिर मुश्किल हो जाएगा। तो हम यहाँ मतलब फिर जो भी एक एक रिसेंट जो भी रेजिस्टेंस लेवल होगा यहाँ का, उसे हम स्टॉप लॉस मान के इस पोजीशन में हम सेलिंग में एंटर कर सकते हैं। तो वो लेवल है अभी 500, ठीक है। हालाँकि फाइव जो सेलिंग है वो वैसे 517 से ही मैं रिकमेंड करता हूँ। अब 517 ही अगर इसमें ब्रेक हो जाता है तो मैं आपको सेलिंग ही रिकमेंड करूँगा। 535 का एक इनिशियल एक आप स्टॉप लॉस लेकर 517 से आप सेलिंग स्टार्ट कर सकते हैं। ये मेरा MCX को लेकर एक व्यू था। थोड़ा सा मैं आपको आ, जो कॉमेक्स पर ट्रेड होता है उसमें भी आप, मैं आपको दिखा देता हूँ कि किन लेवल्स का भी हमें ध्यान रखना है। दोस्तों ये कॉपर का कॉमेक्स पर चार्ट है, एक घंटे का टाइम फ्रेम अभी मैंने सेट किया हुआ है इसमें। यहाँ आप देखेंगे कि इसमें एक ये जो रैली आ रही थी ऊपर की साइड में, इसमें यहाँ से फिर से एक सेलिंग आई है। मार्केट यहाँ पर अभी क्लोज हो चुका है फ्राइडे के सेशन में, ठीक है। इसमें जो एक चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता था वो वीकली चार्ट्स पे आपको नज़र आएगी। यहाँ हम देखेंगे कि ये कंसोलिडेशन फेज था, इसके ऊपर इसकी क्लोजिंग होनी बहुत ज़रूरी है अगर मार्केट को और स्ट्रांगली ऊपर की तरफ मूव करना है। ऐसा हुआ नहीं, ऊपर के लेवल से इसमें एक हमने सेलिंग देखी है। देखिए मार्केट ने ये हाई लगाया था, थ्री डॉलर को ब्रेक करा था और अभी करंटली ये 2.92 पे आकर इसने क्लोज कर दिया है। मतलब ये जो इसका हेड पार्ट है ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। तो ये एक इंडिकेशन होते हैं कि ऊपर के लेवल पे एक सेलिंग जोन बन रहा है, ठीक है। उसका एक और रीज़न मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए इससे पह, इससे पहले की कुछ कैंडल्स जो हैं वो रेड कलर में क्रिएट हुई हैं कई सारी, तो वहाँ पर भी सेलिंग देखी गई है। ये एक रेजिस्टेंस जोन है, यहाँ सेलिंग देखी गई है। यहाँ पर एक अपवर्ड मूव आया ज़रूर था, पर ऊपर के लेवल पे अगर ये तीन डॉलर के ऊपर अगर ये क्लोजिंग दिखाता तो चांसेस ज़्यादा ये थे कि ये ऊपर की तरफ बहुत स्ट्रांगली बढ़ सकता है, पर ऐसा हुआ नहीं। तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अगर MCX में एक ब्रेकआउट लेवल पे अभी ये ट्रेड कर रहा है तो नेक्स्ट वीक हम ये देख सकते हैं कि शायद करेक्शन आए या फिर कंसोलिडेशन फेज़ में कॉपर मूव करेगा। जैसा रहेगा वो हम देख लेंगे कि किस तरीके का, पर फिलहाल उसमें बाइंग बिल्कुल रिकमेंड नहीं कर रहा मैं। अ, अगर आपको कोई ट्रेड लेना है तो सेलिंग की साइड में ही लीजिए। बाइंग मैं तब तक रिकमेंड नहीं करूँगा जब तक आप नया हाई क्रिएट नहीं होगा, तो तब तक आप सेलिंग में रहिए। ठीक है दोस्तों, और एक चीज़ और यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, ये देखिए यहाँ पर इसने 2.92 पे क्लोजिंग करी है। इसमें अगर 2.91 के नीचे, इस लाइन के नीचे अगर मार्केट अपने आप को थोड़ा सा सस्टेन कर लेता है, टच करा था इसने, पर अगर इसके नीचे थोड़ा सस्टेन कर लेता है तो यहाँ पर भी वही सेलिंग आप देखेंगे जो MCX पर आप 517 ब्रेक होने पर देख रहे हैं। तो यहाँ पर ये पॉइंट है, वहाँ पर वो पॉइंट है, बिल्कुल उसी लेवल्स के आसपास दोनों मार्केट ट्रेड कर रहे हैं। अभी देखते हैं किस तरीके का सिनेरियो बनता है मंडे को। ठीक है दोस्तों, और अगर आपको मुझसे कुछ पूछना हो तो आप मुझे market report zero eight Telegram channel पर मुझे आप मैसेज कर सकते हैं। तो ये था मेरा कॉपर पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।